Good morning student, आज हम class fourth का third chapter start करने लगी हैं, teeth and care. इस chapter में हम अपने teeth के बारे में पढ़ेंगे और उनके function और उनके care कैसे कर सकते हैं, वो सब हम इस chapter में पढ़ेंगे. जैसे कि हमें पता है तीथ हमारी personality को अच्छा बनाते हैं अगर जब हम हसते हैं अगर हमारे तीथ white होते हैं तो हमारी smile और भी beautiful लगती है और हमारा face को भी क्या मिलती है proper shape मिलती है जैसे हमें पता है यह तीथ है सबसे heart bone है हमारे शरीर में जैसे हमारे तीथ दिखने में इतने सुन्दर लगते हैं वैसे ही उनके काम भी क्या है बहुत ज़्यादा beautiful है अगर हमारे पास तीथ नहीं होंगे तो हम अपना खाना सही धंक से चबा नहीं पाएंगे अगर हम खाना सही धंक से चबा नहीं पाएंगे तो वो खाना digest ही नहीं हो पाएगा teeth help in biting teeth हमें bite करने में भी help करते हैं और सबसे बड़ा जो role play करते हैं teeth वो हमें बोलने में करते हैं क्योंकि जब हम बोलते हैं तो हमारी tongue हमारे teeth के साथ touch होती है जिससे हमारे words की pronunciation जो भी हम pronounce करना चाहते हैं वो सही way में निकलते हैं जैसे आपने देखा होगा कि कोई जो old age होते जिनके mouth में teeth नहीं होते हैं हमें उनकी बात कभी कभी समझ में नहीं आती है क्यों? क्योंकि जब वो बोलते हैं तो उनकी tongue teeth के साथ touch ही नहीं होते हैं क्योंकि उनके teeth ही नहीं होते हैं इस करके उनके मूँ से जो word है वो proper नहीं निकल पाते और हमें भी वो सुनाई नहीं देते सही तरीके से. इसलिए हमें अपने दातों की care अच्छे से करने चाहिए. तीथ हमारे face को भी एक beautiful look देते हैं. अगर हमारे mouth में teeth नहीं होंगे तो हम बिल्कुल भी सुन्दर नहीं लगेंगे. Next हम पढ़ेंगे teeth and age. कि जो हमारे mouth हैं उनकी और वो कितने तरह के होते हैं? First category में आते है milk teeth and second हमारे permanent teeth. Milk teeth क्या होते हैं? जो newborn baby के teeth होते हैं. जब बच्चा पैदा होते हैं तब उसके mouth में कोई भी teeth नहीं होता. बड़ जैसे ही वो कुछ month का होते हैं तो उसके teeth आने start हो जाते हैं. इन्हीं teeth को हम बोलते हैं primary teeth, milk teeth या फिर temporary teeth. temporary क्यों बोलते हैं? क्योंकि इन teeth ने तूटना होता है और इसके बाद हमारे new teeth आते होते हैं. बच्चों के जो teeth होते हैं, वो कितने होते हैं? 20. 20 हमारे milk teeth होते हैं. 10 teeth हमारे उपर जामे and 10 teeth हमारे lower जामे होते हैं. permanent teeth, second type है हमारी permanent teeth, milk teeth के तूटने के बाद हमारे permanent teeth आते हैं और milk teeth हमारे 6 years के बाद तूटने स्टार्ट हो जाते हैं. और जब जो new teeth आते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं? permanent teeth, एक adult के permanent teeth कितने होते हैं? 32, याद रखना 32 teeth होते हैं. अब हम पढ़ेंगे कि हमारे mouth में teeth कितने टाइप के होते हैं? kind of teeth, first है incisor, जिनको हम cutting teeth भी बोलते हैं. second is canine, tearing teeth, इनको हम क्या बोलते हैं? tearing teeth. third is premolar, premolar क्या होते हैं? grinding teeth. fourth and last one is molar, molar teeth भी क्या काम करते हैं? grinding का का काम करते हैं. first है हमारे incisor teeth. incisor teeth हमारे front पे होते हैं. front वाले teeth को हम क्या बोलते हैं? incisor. ये cutting के काम आते हैं और biting के काम आते हैं. basically four teeth हमारे front अपर जवा में होते हैं और four ही lower जवा में होते हैं. तो टोटल incisor teeth हमारे कितने होते हैं? eight. next है हमारा canine. canine क्या थे? tearing teeth. ये teeth हमारे incisor के side पे होते हैं. जो एकदम तिखे तिखे teeth होते हैं side पे, उनको हम क्या बोलते हैं? canine teeth. ये basically किसके काम आते हैं? tear करने के लिए. ये एक जवा में only two teeth होते हैं. टोटल कितने होगे? upper and lower में four teeth. third category में हमारे आते हैं pre molar teeth. pre molar teeth का क्याम क्या होते हैं? किसी चीज को grind करना. किसी चीज को grind करना और ये teeth हमारे canine के साथ में होते हैं. ये teeth भी एक जवा में सिरफ four होते हैं. तो टोटल कितने teeth होगे हमारे? eight. fourth one है molar. molar भी pre molar की तरह काम करते हैं grinding का. बट इनका size क्या होता है? pre molar teeth से ज़्यादा broad होता है. और इनके जो उपर ही surface है, वो chew and grind करने में हमारी क्या करती है? food को help करती है. here is the arrangement of different kind of teeth in your mouth. front पे हमारे incisor teeth हैं. incisor के साथ canine, canine के साथ कौन से है? pre molar और end में हमारे कौन से teeth है? molar teeth. parts of tooth. each tooth has root and crown. हमारे हर एक teeth का एक crown part होता है और एक root part होता है. तो हमें सिर्फ crown part ही दिखाई देता है. हमें root part दिखाई नहीं देता है. जो crown part हमें teeth का दिखता है, उसके उपर enamel की cover होती है. जो की क्या है? एक hard cover है. जिसके कारण हम easily कोई चीज चबा सकती है. एनेमल के बाद जो second surface आती है, वो है हमारी dentine. Dentine क्या है? एक yellow color की cover है. बट ये enamel की तरों hard नहीं है. उसके अंदर dentine के अंदर pulp. पल्प है, जो की बहुत ज़्यादा क्या है? soft होती है. और उसमें blood vessels और nerves होती है. Care of teeth. हमें अपनी दातों की care कैसे करनी चाहिए? हमें अपनी दातों की पूरी care करनी चाहिए ताकि हमारे teeth जल्दी खराब ना हो. क्योंकि teeth ही ऐसा part है, अगर आप उसकी अच्छे से care करोगे, तो वो last तक आपके साथ रहते हैं. तीत की care करने के लिए, सबसे पहले हमें daily brush करना चाहिए two times, ताकि जो हम खाना खाते हैं, उसके बाद वो हमारे खाना mouth में ना रह जाए. अगर वो mouth में रह जाएगा, तो वो plaque बन जाएगा और जिससे क्या होंगी? cavities होंगी. और आपके teeth में pain start हो जाएगा, teeth के बीच में gap होने start हो जाएगे, आपके जो gums हैं वो क्या होएगे, swell होना start हो जाएगे, और आपके जो teeth हैं वो तूट जाएगे. इस करके हमें अपनी teeth की क्या करने चाहिए? केर करने चाहिए, proper and daily brush करके. हर six month में आपको अपने teeth का check-up कराना चाहिए, लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें और कमेंट करके बताएए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी है. Bye and have a nice day.